So guys, इस वीडियो में हम बात करेंगे मोटोरोला के एक और नए स्मार्टफोन के बारे में जो कि आपको जल्द ही मार्केट में देखने को मिलेगा। और दोस्तों ये स्मार्टफोन होने वाला है मिड रेंज सेगमेंट बायर्स के लिए। जी हाँ दोस्तों, आप सबको पता है कि मोटोरोला करंटली काफ़ी अच्छा काम कर रहा है मार्केट में, चाहे हम बात करें बजट सेगमेंट के कस्टमर्स के लिए या फिर फ्लैगशिप स्मार्टफोन में। मोटोरोला के आपको एक के बाद एक अच्छे स्मार्टफोन देखने को मिल रहे हैं। पहले मोटोरोला की तरफ से मोटोरोला एज सीरीज आई थी दोस्तों, जो कि फ्लैगशिप ग्रेड की सीरीज थी। अगर हम बात करते हैं दस हज़ार रुपये के बजट में तो Motorola G power eight lite smartphone आया है। और दोस्तों अगर हम बात करते हैं पंद्रह सोलह हज़ार रुपये के बजट में तो आपको देखने को मिलता है Motorola one fusion plus smartphone. लेकिन अगर आपका बजट है दोस्तों पच्चीस से तीस हज़ार रुपये तक तो आपको मोटोरोला की तरफ से एक नया स्मार्टफोन देखने को मिलेगा जो कि होने वाला है moto g 5g। जी हाँ दोस्तों, अगर लीक्स की माने तो इस स्मार्टफोन का नाम हो सकता है moto g 5g या फिर ये आपको देखने को मिल सकता है Motorola Edge Lite smartphone के नाम से। Motorola Edge Lite smartphone की काफ़ी सारी डिटेल्स पहले भी सामने आई थी, लेकिन दोस्तों अब ये एक नया स्मार्टफोन आया है जो कि moto g 5g होने वाला है और इसके अंदर आपको देखने को मिलेंगी काफ़ी अच्छी स्पेक्स। तो इस वीडियो में गाइज हम डिटेल में बात करेंगे इस स्मार्टफोन के बारे में और देखेंगे कि मोटोरोला की तरफ से आपको क्या कुछ देखने को मिलेगा। और दोस्तों चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसी टेक वीडियोस मिलती रहें। तो दोस्तों रिसेंटली मोटोरोला की तरफ से Moto G 5G smartphone leak हुआ है और इसका रेंडर सामने आ चुका है। तो सबसे पहले गाइज बात करते हैं इसके डिजाइन के बारे में। तो यहाँ पे आपको एक बिल्कुल नया डिजाइन देखने को मिल रहा है मोटोरोला की तरफ से। अगर फ्रंट डिजाइन की हम बात करते हैं तो आपको एक लंबा और पतला डिस्प्ले देखने को मिलेगा और इसके अंदर आपको ड्यूअल पंच होल का डिजाइन देखने को मिलता है। और दोस्तों ये जो ड्यूअल पंच होल का डिजाइन है इसके बीच में भी आपको स्पेस देखने को मिलेगा। तो ड्यूअल फ्रंट फेसिंग कैमराज के साथ में स्मार्टफोन आने वाला है। अगर बैक डिजाइन की बात करें तो आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। और दोस्तों बाकी मैक्सिमम स्मार्टफोन से अलग डिजाइन है। इसके अंदर आपको कैमरा बम्प देखने को मिलता है लेफ्ट साइड कॉर्नर के अंदर और आपको एक रेक्टेंगुलर शेप के अंदर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। तो डिजाइन वाइज दोस्तों डेफिनेटली एक अच्छा दिखने वाला स्मार्टफोन है और मैक्सिमम कस्टमर्स को ये पसंद आने वाला है। तो अब बात करते हैं इसके डिस्प्ले के बारे में। तो आपको 6.7 इंच की एक फुल एचडी प्लस डिस्प्ले इसके अंदर देखने को मिलेगी और दोस्तों ये 90 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट के साथ में आने वाली है। लेकिन यहाँ पे आपको कोई सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को नहीं मिलती है। इसमें दोस्तों आपको साइड में लगा हुआ फिंगरप्रिंट स्कैनर दिख रहा है। तो यहाँ पे आपको आईपीएस एलसीडी पैनल देखने को मिलेगा जो कि प्राइस कम करने के लिए इन्होंने किया है। स्टिल दोस्तों 90 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट के साथ आने वाला डिस्प्ले काफी अच्छा आपको व्यूइंग एक्सपीरियंस प्रोवाइड करवाएगा और काफी सारे कस्टमर्स को ये अच्छा लगेगा। इसके बाद दोस्तों अगर बात करते हैं इसके कैमरा सेटअप की तो आपको क्वाड कैमरा सेटअप इस स्मार्टफोन में दिया गया है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा होगा 48 मेगापिक्सल का। फिलहाल दोस्तों बाकी तीन कैमराज की डिटेल सामने नहीं आई है, लेकिन इसके अंदर आपको एक अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा, एक डेप्थ सेंसर और एक मैक्रो शॉट्स के लिए कैमरा देखने को मिल सकता है। इसके अलावा दोस्तों आपको फ्रंट में ड्यूअल फ्रंट फेसिंग कैमराज देखने को मिलेंगे, तो सेल्फीज की क्वालिटी भी काफी अच्छी रहने वाली है इस स्मार्टफोन में। अब आते हैं दोस्तों इसकी परफॉर्मेंस पे। तो यहाँ पे आपको स्नैपड्रैगन 765 चिपसेट देखने को मिलेगा जो कि 5G के साथ में आता है और डेफिनेटली मिड रेंज सेगमेंट के हिसाब से काफी कमाल का प्रोसेसर है और काफी कमाल की आपको परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। इसके साथ में आपको सिक्स जीबी और एट जीबी के रैम वेरिएंट देखने को मिल सकते हैं और वहीं पे दोस्तों आपको वन ट्वेंटी एट जीबी तक की स्टोरेज इसके अंदर देखने को मिलेगी। तो परफॉर्मेंस वाइज भी काफी कमाल का स्मार्टफोन ये रहने वाला है और डेफिनेटली आपको काफी अच्छी परफॉर्मेंस इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेगी। इसके बाद दोस्तों अगर बात करें इसकी बैटरी की तो आप सबको पता है कि मोटोरोला के मैक्सिमम स्मार्टफोन में आपको एक बड़ी बैटरी देखने को मिलती है, और इस स्मार्टफोन में आपको 4800 हंड्रेड की एक बैटरी देखने को मिलेगी जो कि फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करेगी। हालांकि यहाँ पे आपको कोई बड़ी फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा। अकॉर्डिंग टू लीक्स यहाँ पे आपको सिर्फ 18 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का ही सपोर्ट देखने को मिलता है। अगर दोस्तों फिंगरप्रिंट स्कैनर की बात करते हैं तो साइड में लगा हुआ आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलेगा और उसके ऊपर लगे हुए आपको देखने को मिलेंगे वॉल्यूम रॉकर्स। तो ये है दोस्तों मोटोरोला की तरफ से अपकमिंग स्मार्टफोन जो कि आपको देखने को मिल सकता है moto g 5g smartphone के नाम से या फिर आपको देखने को मिल सकता है Motorola Edge Lite के नाम से। जैसे ही दोस्तों इसकी कोई और डिटेल सामने आएगी आपको जानकारी मिल जाएगी, तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो में गाइस इतना ही। आशा करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो एक लाइक कर दीजिए और दोस्तों अगर आपका कोई कमेंट है तो आप लिख सकते हैं। तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, have a nice day.